दोस्तो लोगडाउन खतम होने के साथ ही आपके फ़ेड़ेट टीवी सीरियल के टेल कास्ट भी फिर से शुरू हो गए हैं और आज हम बात करेंगे स्टार प्लस के सीरियल का सोटी जिन्दगी की सीजन टू की स्टार कास्ट की रियल एज के बारे में तो प्लीज वीडियो को 19 सेतंबर सन 1987 को देहरादून में हुआ था और फिलाल इनकी एज है 33 साल इसके बद वीडियो में नंबर 9 पे बात करते हैं एक्टरेस सोनिया अयोध्या के बारे में जोकी सो में तनवी बजाज का करेक्टर प्ले कर रही हैं और दोस्तो सोनिया का जरम 12 जुलाई सन 1995 को मुं प्ले कर रही हैं और दोस्तो सुभावी का जरम 12 फरवरी सन 1982 को मुंबई में हुआ था और फिलाल इनकी एज है 38 साल वीडियो में नंबर 7 पे बात करते हैं एक्टरेस उर्फी जावेद के बारे में जोकी सो में तनीशा चक्रबरती का रोल निबा रही हैं और दोस्तो उर् सन 1996 को लखनव में हुआ था और फिलाल इनकी एज है 24 साल वीडियो में नंबर 6 पे बात करेंगे एक्टरेस साहिल आनंद के बारे में जोकी सो में अनपम सेन गुपता का केरेक्टर प्ले कर रहे हैं और दोस्तो साहिल का जिनम दो जनवरी सन 1989 को चंदीगर में हुआ था और फिलाल इनकी एज हो चुगी है 31 साल नंबर 5 पर जान लेते हैं एक्ट्रेस पूजा बैनेर्ची के बारे में जोकी सो में नेवेदिता बासुगा करेक्टर प्ले कर रहे हैं और दोस्तो पूजा का जनम आठ नौमबर सन 1991 गो नागपुर में हुआ था और फिलाल इनकी एज है 28 साल और वीडियो में नंबर 4 पर आते हैं सीरेल की नेगेटिव लीड एक्ट्रेस आमना सारिफ जोकी सो में कौमली का चौबे का करेक्टर प्ले कर रहे हैं और दोस्तो आमना का जनम 16 जुलाई सन 1982 को मंबे में हुआ था और फिलाल इनकी एज है 38 साल वीडियो में नंब मारत का जनम 11 मार्थ सन 1991 को मंबई में ही हुआ था और फिलाल इनकी एज है 29 साल नंबर 2 पर आते हैं सीरेल की लीड एक्ट्रिस एरिका फर्नेंडिस जोके सो में प्रेरणा सर्मा का करेक्टर प्ले कर रही है और दोस्तो एरिका का जनम 7 माई सन 1993 को मंबई में हुआ था और इनकी एज है 27 साल और वीडियो में नंबर एक पे बात करते हैं सीरियल के नेगटिव लीड एक्टर करन पटेल के बारे में जो कि सो में आप रिसब बजाज का करेक्टर प्ले करेंगे और दोस्तों करन का जनम 23 नौबर सन 1983 को खोलकाता में होता और इनकी एज है 36 साल तो दोस्तों इस सीरियल में आपके फेवरिट करेक्टर कौन कौन है हमें कमेंट करके बताएं इसके साथ अगर वीडियो अच्छा लगा होते से लाइक और सेर ज़रूर करें और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें धन्यव